आज हम बात करने वाले हैं important American writers के बारे में अगर आप English literature की तयारी कर रहे हैं किसी भी exam के लिए तो उसमें आप लोगों के लिए ये लिस्ट बहुत important होगी American writers में कई बार हमारे में question होता है कि कौन से writers हम पढ़े हैं और कौन से works important works हमें पढ़ने चाहिए तो यह अगर आप इतने works कर लेते हैं तो आपका जो American literature है वो आपका काफी हत्तक ठीक हो जाएगा ठीक है मैंने आप लोगों के लिए एक short trick भी इस पूरी जो पीडियो का यह वाला पार्ट था जैसे कि आप लोगों पता है कि मैं अभी आप लोगों को करने हैं और इसके बाद आता है वाल्ट विट्मन वर्ट में के लिवस औव ग्रास सौंग्स ऑप मयसेल्फ आई एक अमेरिकन सिगें तीन वर्क आप लोगों को करने हैं पिर उसके बाद हैं आप लोगों इंपॉर्डंट राइटर नेदिनर हाउसर इनक्या वर्क है गैबल इस एलन पो देखिए यह ऐसा नहीं है कि अमेरिकन इंगलिश लिटेचर में आपको सिर्फ यही पढ़ना है आप उसकी जो हिस्ट्री है उसे आप बैक्डराउंड अगर अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो मां हिस्ट्री का और बैक्डराउंड की तैयारी ठीक है य है आप इस्ट्री आफ इंगलिश लिटेचर पढ़ रहे हैं अब अफ लोगों को साउंड बैक्डराउंड में आरा होगा तो यह पर नजदीक में मेला चल रहा है तो आप थोड़ा बहुत साउंड आज सकता है वीडियो में बैक्डराउंड में तो चलिए निक्स्ट्ट जो राइटर है वो है आपके एजर एलन को उनका है इनका वर्क है ब्रेक टेबल सीरीज दी डेकंस मास्टरपीस एंड वंडर वन होस से अगला जो टिप है आप लोगों के लिए वह आप लोगों समझना बहुत जरूरी है कि जब हम यूजी सी नेट की तयारी कर रहे होते हैं तो यूजी सी नेट के लिए जब हम आपको नोट से देते हैं तो बहुत ही डिटेल्ड होते हैं वहां पर आपको बहुत डिटेल्ड स्टडी करनी होती है यहां पर जब हम पीजीटी या पीजीटी लेवल की बात करें और एल्टी जो है एल्टी एक्जैम की बात करें लेक कहीं कहीं जो डिटेल स्टडी होती है अगर हमने की है तो हमारे पास एक ऑप्षन होता है और आंसर को एनलाइज करने का आपके राइटर है इनका वर्क है आर्था मिलर डेटा उप सेल्समें विव फ्रॉम दिब्रिस दो वर्क आप लोगों को अब यहीं अगर मैं कहूं तो यूजी सी नेट वाले कोर्स में जब मैंने आप लोगों को यह प्रोवाइट किया था जिन भी लोगों के पास होगा उन लोगों की हम एड कर लेते हैं तो बहुत डेटेल हो जाता है यहां पर आपको शाट नोट्स ज्यादा लर्न करने मघब ज्यादा करने रटना ज्यादा है अर्निस्ट हैमिंग वे इनका है धी ओल्ड मैंड एंड बहुत इम्पर्टन वर्क है यह फेर्वेल तो आम्स हमन मै अमेरिकन इंग्लिश रिटेचर का उसके बाद आ जाते हैं यूजिन ओनाल दिहरी एप एंड दी मर्डर इन दी र्यू मॉल पीजिटी के लिए आपको क्या करना है चीजों को रटना बहुत जरूरी है इस पूरी पीडियाप को अगर आप लर्न करना चाहते तो आप एक ही आप लोगों को यह आपको इमेजन करना है और इन चीजों को बार बार रटना है जिससे चीज़े याद हो जाए हेंरी जेम्स देपोर्टेट अफ लेड़ी और गोल्डन बाउ जॉन स्टेंबेक इस्ट उफ इडिन ग्रेप्स ऑफ रैथ रॉबर्ड फ्रॉस्ट स्टॉफिंग वाइवूर्ड ऑन अ स्नोवी इवनिंग सिल्विया प्लैट बहुत इंपॉर्टेंट राइटर है मिरर दि बैल जार अब इसमें आप लोगों जो मैंने शॉर्ट ट्रिक बताई थी आप लोगों याद होगा कि एक मिरन हम लोगों ने बनाया था और उसमें हमने एक बैल जार बना लिया था ठीक है एक जार बनाया और उसके सामने कौन था सिल्विया फ्लैट उसे देख रही थी आप लोगों इस तरह से याद हो गया होगा कि सिल्विया फ्लैट देख रहे थी तो मिरर और बैल जार आप लोगों को याद हो जाएगा यहां पे था विलियम सी डगलस विलियम सी डगलस और गर्ल विद बा यहां तक आप लोगों को इसकी तैयारी करनी है इतने राइटर्स आप लोगों को बहुत क्लियर याद होने चाहिए इनके जो वर्क्स है इन ही से पूछन पूछ लिया जाता है कि कौन किसका वर्क है अगर आप इसके साथ में पॉब्लिकेशन डेट आड़ कर सकते हैं और इसमें करेक्टर्स आड़ कर सकते हैं तो आपके जो नोट्स होंगे और ज्यादा इनरिच हो जाएंगे ठीक है तो समरी में हम लोग इसे देखेंगे और सारी चीजे बाकी अगर आप लोगों को वीडिय है तो लाइक जरूर कीजिए और शेयर जरूर कीजिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लगण बाई टेक केर